डियर स्टूडेंट्स, ये वीडियो जो है इसमें आपको EXPLANATION भी मिलेगा। इसका मैंने कंप्लीट EXPLANATION किया है और इसके बाद इसके QUESTION ANSWERS भी कराए हैं, इसलिए आप, अ, EXPLANATION देखें, उसके बाद QUESTION ANSWERS कर लें इसी वीडियो से। Okay, this is very helpful to you. Okay.
Good morning dear students, this is Parvez Khan and this is my YouTube channel. You are most welcome in my channel. Now we will discuss about this poem, The School Boy. It has been written by William Blake. School boy के बारे में पढ़ेंगे आज, तो स्टार्ट करते हैं। Let's start. The school boy in the poem is not a happy child. इस POEM में SCHOOL BOY जो है, इस POEM के अंदर वो, अ, बच्चा खुश नजर नहीं आता है, ये खुश नहीं लग रहा है। व्हाट मेक हिम अनहैप्पी, क्या ऐसी चीज है जो इसको नाखुश बना रही है या इसकी खुशी में रुकावट डाल रही है। Why does he compare himself to a bird that live in a cage? ये बच्चा अपने आप को क्यों एक बर्ड से कंपेयर करता है, अपने आप की तुलना एक बर्ड से, चिड़िया से करता है जो कि एक पिंजरे में है। और a plant that withers when it should blossom, और एक मुरझाए हुए पौधे से करता है जब इसको खिलना चाहिए। तो शुरू करते हैं यहां से। I love to rise in summer morn. बच्चा अपने बारे में बता रहा है कि इसको सुबह, गर्मियों की सुबह में उठना बहुत ज्यादा पसंद है, बहुत इसको खुशी मिलती है, बहुत इस चीज से ये प्यार करता है। When the birds sing on every tree, जब हर पेड़ पर चिड़िया बैठकर चहचहाती हैं या गाना गाती हैं। The distant huntsman winds his horn, और जंगल में जब कहीं दूर से हंट्समैन शिकारी के विंड्स हिज हॉर्न, बाजे की आवाज आती है, जब कहीं दूर से हंट्समैन के बाजे की आवाज आती है। And the skylark sings with me, और जो स्काईलार्क छोटी सी चिड़िया होती है वो मेरे साथ गाती है। ओ व्हाट स्वीट कंपनी, अब बच्चा अपनी और स्काईलार्क की कंपनी यानी कि जोड़ी के बारे में बता रहा है, कितनी जबरदस्त ये जोड़ी है, कितनी बेहतरीन जोड़ी है। But to go to school in a summer morn, लेकिन बच्चा कह रहा है कि, अ, गर्मियों की सुबह में स्कूल को जाना, ओ it drives all joy away, अरे इसके जरिए से तो सारी खुशी खत्म हो जाती है, दूर चली जाती है। Under a cruel eye outworn, और वहां पर टीचर के सामने बैठना। The little ones spend the day, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं पूरा दिन वहां पर गुजारते हैं। इन साइंग एंड डिस्मे, आहें भरते हुए और डिसअपॉइंटमेंट के साथ, निराशा के साथ। आह then at times are drooping sit, Ah then at times I drooping sit, और बच्चा कह रहा है कि अरे तब जब वहाँ पर जो बहुत देर तक झुके हुए मुझे बैठा रहना पड़ता है, and spend many an anxious hour, और बहुत सारे चिंता के और फिक्र के घंटे वहाँ गुजारने पड़ते हैं, यानी स्कूल की बात कर रहा है बच्चा। Nor in my book can I take delight, और उस वक्त में ना तो मुझे मेरी किताबें ही खुशी देती हैं, nor sit in learning's bower, यानी स्कूल, लर्निंग्स बोअर मीन्स यानी स्कूल या क्लासरूम, और ना ही मुझे क्लास में बैठना या स्कूल में बैठना अच्छा लगता है। Worn through with the dreary shower, worn through कहते हैं डियर स्टूडेंट्स लगातार को, विद द ड्रेरी बेमजे, जिसमें इंटरेस्ट ना हो, और शॉवर यहाँ पर शॉवर मीन्स तो बारिश की बूंदें होती हैं, लेकिन यहाँ पर शॉवर टीचर्स के लेक्चर से लिया गया है। लगातार जो बेमजे जिनमें मजा नहीं आता टीचर्स के लेक्चर्स होते हैं वो बरसते रहते हैं शॉवर की तरह से। How can the bird that is born for joy, किस तरह से एक चिड़िया जो कि जॉय के लिए, उछलने कूदने के लिए, खुशी मनाने के लिए पैदा हुई है, sit in a cage and sing, किस तरह से एक पिंजरे में बैठ सकती है और गा सकती है। How can a child when fears annoy, और किस तरह से एक बच्चा जब चारों तरफ से उसको डर ने घेर रखा है, but droop his tender wing, किस तरह से वो अपने पंखों को फैला सकता है, and forget his youthful spring, और अपना जो वो स्प्रिंग का सीजन है उसको भुला सकता है। O father and mother if buds are nipped, अब ये बच्चा अपने फादर और मदर से कह रहा है कि अरे फादर और मदर, अगर एक कली को खिलने से रोक दिया जाएगा, एंड ब्लॉसम्स ब्लाउन अवे, और ब्लॉसम को उससे दूर कर दिया जाएगा, and if the tender plants are stripped, और इसी तरह से नाजुक से जो पौधे हैं उनको बढ़ने से रोक दिया जाएगा, of their joy in the spring day, और उनका जो जॉय होता है स्प्रिंग डे में, उनकी जो खुशी होती है उसको by sorrow and cares dismay, उसको गम के जरिए से और ज्यादा फिक्र के जरिए से डिसमे कर दिया जाएगा या खत्म कर दिया जाएगा। How shall the summer arise in joy, तो फिर किस तरह से समर की जो मॉर्निंग है उनमें जॉय अराइज होगा, जॉय खुशी दिखेगी। और द समर फ्रूट्स अपेयर, और किस तरह से जो समर में गर्मियों में फ्रूट्स आते हैं वो नजर आएँगे। Dear students, this is the explanation of this poem.
Okay, thank you.
Good morning students, this is Parvez Khan and this is my YouTube channel. You are most welcome in my channel. तो हमारे स्टूडेंट्स जो हैं आयशा तरीन के, अ, वो पहले क्या करेंगे, ये ग्लॉसरी से वर्ड्स के मीनिंग लिख लेंगे, उसके बाद हम लोग ये क्वेश्चन एंड आंसर्स करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, फाइंड 3 और 4 words phrases in stanza 1 that reflects the child's happiness and joy. ये पहला क्वेश्चन है, ये बुक में से आपको देखना है, मैंने यहाँ भी दिखा दिया है आपको। और
Now dear students, you can see the answer of this question. तो आंसर है the words oblique phrases that reflect the child's happiness are the song of birds and the skylark and the sound of hunter's horn. ये चीजें हैं जो उसको खुशी देती हैं। Okay dear students,
now see the second question. इस in stanza 2 the mood changes, which words phrases reflect the changed mood. ये क्वेश्चन नंबर 2 है डियर स्टूडेंट्स, इसका आंसर देखते हैं।
तो इसमें क्वेश्चन में पूछा गया है वो क्या चीजें हैं जो, अ, बच्चे का मूड चेंज कर देती हैं। तो आंसर देखिए, the words phrases reflecting, reflecting the child's moods are A drives all joy away, B cruel eye outworn of the teacher, bracket पे कर देंगे of the teacher, C sighing and dismay. ये चीजें, ये आंसर आपको लिखना है।
अब थर्ड क्वेश्चन देखिए, a cruel eye outworn stanza 2 refer to. अब ये जो क्रूल आई ये स्टेंजा है ये वाला, ये किसको रेफर करता है? फर्स्ट है the classroom which is shabby noisy, the lesson which are difficult uninteresting, the dull uninspiring, ये इसमें दिया हुआ है। तो इसमें एक को, एक को करेक्ट करना है। और इसी तरह से फोर्थ भी देख लीजिए, क्योंकि दोनों के क्वेश्चन आंसर्स एक साथ मिल जाएँगे। इसमें से कौन सा चूज करना है आपको dear students? Nor sit in learning's bower, worn through with the dreary shore. तो आइए इनके आंसर्स देखते हैं। क्वेश्चन आप बुक में से उतार लीजिएगा, आंसर सामने से लिख लीजिएगा।
देखिए डियर स्टूडेंट्स, आंसर नंबर तीन, अ, जो है उसका थर्ड है, क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर थर्ड वाला point, the dull uninspiring life at school with lots of work and no play, ये इसका आंसर है। इसमें टीचर का कोई जिक्र नहीं है, इसलिए हमने टीचर वाला पॉइंट अपने पास से नहीं दिया। इसमें यही पूछा गया है कि इन तीनों में से कौन सा रेफर करता है, तो इसमें ये रेफर करता है the dull uninspiring life at school with lots of work and no play. ठीक है, उसके बाद फोर्थ वाला है, क्वेश्चन आपने बुक में से लिख लिया है, आंसर यहां पर मौजूद है। आंसर फोर का सेकंड है, nor can I learn anything at school though teachers go on lecturing and explaining. बच्चा यही कह रहा है कि वहां पर बैठकर कुछ भी नहीं आ-, सीख पाता हूं मैं, क्योंकि लगातार जो टीचर्स के लेक्चर होते हैं और EXPLANATION होते हैं उसकी वजह से। ठीक है dear students, okay, this chapter has been done, आप लोग इसको कर लीजिएगा।